अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Deeba's kitchen. आज के इस वीडियो में मैं आपको बनाना सिखाऊंगी Flower papad, वो भी चावल से, सिर्फ दो Ingredients के साथ। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप मेरा वीडियो पूरा देखने के बाद इसे बिल्कुल आसानी से बना लेंगे। कोई भी स्टेप को आप मिस ना करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने दो cup चावल लिया है, इसे मैंने रात भर पानी में भिगो कर रखा था। अब आप इसे अच्छे से तीन बार वॉश कर लें और इसका सारा पानी निकाल दें। सारा पानी मैंने निकाल दिया है चावल में से। बाकी के Ingredients में हमें चाहिए नमक और पानी। पानी हमें चावल का पाँच गुना लेना है। अब हम चावल को ग्राइंडर में डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। एक cup pani आप पहले निकाल लें, उसमें से थोड़ा सा पानी आप इसमें डालें और इसका पेस्ट बना लें। इसी तरह से आप बाकी के चावल भी ग्राइंड कर लें। ये देखिए सारे चावल मैंने ग्राइंड कर लिए हैं। अब इसमें आप पानी ऐड करें, जितना चावल है उसका पाँच गुना ज़्यादा हमें पानी लेना है। तो हमने दो cup चावल लिया था, यानी कि हमें पाँच cup pani चाहिए। एक cup pani हमने ग्राइंड करते वक्त यूज़ किया था, याद रखें, तो इसलिए मैं यहाँ पे नौ cup pani ही ऐड कर रही हूँ। साथ में नमक भी ऐड कर ले और अब आप इसे किसी भी बेलन या फिर इस तरह के हैंड मिक्सर से इसे आप पकाएं, लगातार चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर। दस मिनट में आप देखेंगे ये थोड़ा सा थिक होने लगेगा। अगर आप चावल एक cup लिए हैं तो ये पाँच ही मिनट में थिक होने लगेगा। ये देखिए ये थिक होना स्टार्ट हो गया है। अब हम गैस पे तवा रख देंगे और इसके ऊपर हम चावल वाला भगोना। इसी तरह से आप इसे लगातार चलाते हुए दस मिनट और कुक करें ताकि ये थोड़ा सा और थिक हो जाए। फ्लेम को मीडियम ही रखें। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। आप मुझे फेसबुक और INSTAGRAM पर भी फॉलो कर सकते हैं। दस मिनट बाद आप फ्लेम को लो कर दें और इसे कवर करके कुक होने दें पाँच से सात मिनट के लिए। बीच-बीच में आप इसे खोलकर चलाते रहें ताकि ये नीचे लगे ना। सात मिनट बाद ये अच्छे से कुक हो जाएगा। इसे गैस से उतार लें और इसे इसी तरह से चलाते हुए आठ से दस मिनट के लिए ठंडा कर लें।
ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब मैं यहाँ पे स्टार नोज़ल यूज़ कर रही हूँ। मैं यहाँ पे दो डिज़ाइन यूज़ कर रही हूँ। तो मैं अपना नोज़ल पाइपिंग बैग में लगा ले रही हूँ। फिर पाइपिंग बैग में आप चावल वाला मिक्सचर डालें और इस तरह से सारे papad बना लें। ये देखिए कितना अच्छा Flower बन के तैयार हुआ है। अगर आपके पास पाइपिंग बैग और नोज़ल नहीं है तो आप इसकी जगह पे चकली मेकर का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर सिंपली आप कोई भी कोन बना लें और उसमें इस मिक्सचर को डाल के इस तरह से राउंड राउंड इसे डाल दें। अब आप इसे तेज़ धूप में दो से तीन दिन के लिए सूखने दें अच्छे से। इसे सूखने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छे से सूख गया है और ये कितना छोटा सा क्यूट सा लग रहा है। आइए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। एक कढ़ाई में तेल गरम होने को रख दें। जब तेल गरम हो जाए तब आप इसमें थोड़े से papad डालें और इसे फ्राई कर लें। ये देखिए, ये कितने अच्छे से फूल रहा है बिना किसी सोडा के। अगर ये अच्छे से सूखेगा नहीं तो ये बिल्कुल भी नहीं फूलेगा, तो इसलिए आप इसको दो से तीन दिन के लिए अच्छे से सूखने दें, उसके बाद ही आप इसको फ्राई करें। आप इसे स्टोर करके छः महीने से एक साल तक रख सकते हैं। ये देखिए, ये अपने साइज़ में बिल्कुल डबल हो गया है और ये देखिए, ये कितना क्रिस्पी बना है। सो, इस रमज़ान आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी। मेरे चैनल पे आपको और भी papad की रेसिपी मिल जाएगी, लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।